दोस्तो लोकल इन्फोबाइट टीएस में मैं टीपू सुल्तान आप लोगों का स्वागत करता हूँ आज का जो अपडेट है वो है बिहार सरीफ के जक्सन के आगे से बंड है रेलेवे शेशन और रेलेवे लाइन का जो कि आप देख रहे हैं यह रेलेवे लाइन जो है यह स सब्सक्राइब करता है यहां जाती होता है चलिए मैं आज इसका अपडेट दूंगा और आगे आप पूले चलूगा कहां तक वर्क हुआ क्या है क्या नहीं वैसे इस रूट में स्रीफ अभी रेलेवे लाइन बिच्छा है और अभी पॉल रखावा यहां पर नहीं गराया किसी तरह का वर्क नहीं है और अभी इसकी मजबूती भी वेसी नहीं चलिए मैं आपको देखाने ही कोसिस करता हूं और लगपक जगहाओ पर सिलीपर रखा जा चुका दूर सही पता चला है कि अलेक्टिफिकेशन के लिए पॉल का गाड़ा जा रहा है आप मजदूर लगए गिट्टी वगड़ा काम दम कंप्लीट है और यह बढ़िया वाला पत्थर है देखिए पत्थरों काटके चलिए मैं आपको आगे आगे हॉल्ट है वहां तक अपडेट देने की कोसिस करता हूं और इसी तरह का अपडेट मैं देता हूं इसके लिए आप हमें फॉलो कर सकत है और यह जो गिट्टी बढ़ावा देखर है यह पूरा इस्टॉंग नहीं है यह नहीं मेरे बुलने के साब से अभी इस पर मसीन चलेगी मालगारी चलेगी फिर एक टाइट करने वाला आता है मसीन जो की मुकामा और इस मुगल सराय के बीच में ट्रेनों की स्पीड बढ बहुत दूर तक चला है लेकिन बने रही है मैं आपको जरूर दर्खाओंगा हॉल इस्टेशन और वहां तक पहुंचने कोसिस करूंगा जहां तक कोई नहीं पहुंचा है और गारी भी नहीं मिला तो 20 किलोमेटर में मुझे पैदल क्यों चलना पड़ है मैं आपको वहां इक सिलीपर को उठा कि लोग कितनी महनत से अगे से इशे वहांद Всेट खाल में बहुत तरीक चाहिए सेलूट होना चाहिए यह लोग बहुत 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 तरीके से काम करें तरीके से मैं जैसे जैसे आगे बढ़ा तो यह रोड मिला जो कि इस साइड जो देख रहे हैं आप यह बढ़ भीगा चली जाती है और इस साइड आप बिहार सरीफ निकलिएगा मतलब नवादा साइड राजगीर साइड और यही रूट जो है कि आपको बिहार सरीफ जक्सन जाएगी और उसी तरीके से यह रूट जो है कि आपकी बढ़ भीगा जाएगी तो चलिए मैं आगे देखता हूँ आगे लोगों का कहने कि वर्क नहीं चल ला है लेकिन जहां तक वर्क चल ला है मैं अपडेट देने की कोशिज करूँगा आपको फिर आगे का भी वर्क आपको देखाऊंगा वैसे मैं देखा दू आपको कि इस साइड पीलर का का सिलीपर का काम हो चुका है और इस साइड अभी नहीं वह अभी गिट्टी का काम चल रहा है और देखिए आगे तक आगे गा बहुत हाइट है आपको देखने में कम लगड़ा होगा लेकिन लगभग लगभग यह पंदरा मीटर से कम नहीं है इस साइड नदी है और यहां पूल बन रहा है जो कि मैं दिखा रहा हूं आपको तो देखिए एक पूल का काम चल जिसका कि ढ़लिया काम कंप्लीट हो चु कि आप देख रहे हैं अच्छे से चलिए आगे बने रहे हैं कंटीनिव मैं अपडेट देने की कोसिस करता हूं और इसकी जमिन से हाइट बहुत है यह चलने पर हिलता है बहुत डर लगती है लेकिन अपडेट तो अपडेट है क्योंकि आप लोग हमारे सपोर्टर है तो मे यहां पर इक वीच्श का काम चला जो कि आप देख रहे हैं यहां पर रहे रोड है जो कि भीहार से बढ़ लविगा से पूरा और इस साइड मैं यानि बिहार सरिफ से आ रहा हूं और इस साइड बढ़ भीगा है तो चलिए मैं पूल का भी वर्क दिखाता हूं आपको उपर तो यह जो देख रहे हैं यह एक ब्रीज है जिसका की वर्क चलना यह लगवाग तीस मीटर लंबा है और सिंगल लेने हैं और इस साइड आप से पूरा सेरपूर से आते हुए इस साइड में पैदल चलने के बाद एक जगह इस्टेसन का निर्मान हो रहा है जो की मट्टी भढ़ करके और काफी चोड़ा बनाया गया आगे वर्क चलना है यह कौन से इस्टेसन है अब तो आगे जाने के बाद लोगों से पूछने के अब आगे लेकिन बने रही है मेरे वीडियो में लास तक जिस तरीके से मैं इस रोट को नाप रहा है उसी तरीके साफ मेरे वीडियो को नाप यह और देखिए चलिए मैं कोसिस करूंगा पूरा अपडेट देने का इस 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 श्टेसन का नाम बताने का और वर्क डिटेल पर भहुंत दूड़ चलने के बाद एक जगह प्लाइन का निर्मार हो रहा है जैसा कि आप देख रहे हैं से यह सभी हिसाइills होने वाला है यहां पर जो कि आप देख रहा है यहां पर ड्रोडलेऀन होने वाला हिसंपार एक की लेन एक ये लेन और नीचे में अंडर पास है पब्लिक के लिए और इस तरह का रेलवे लाइन बेतर होता है जहां के सिगनल का प्रॉब्लम नहीं होता है तो चलिए बने रहिए और आगे देखाने के आपको कोशिश करता हूँ यह तो किलियर है कि इस साइट पेलेट फार्म होने वाला है और इस साइट रेलवे लाइन बिचने वाला है क्योंकि हाइड जमिन साब देख रहे हैं कि तारीक पेर आधा आधा आचुका है मतलब की 20 मीटर पलास होगा और इस साइट चलिए और आगे देखाने कोशिश करता ह तो जैसा कि लोगों को दो आड़ा बता है कि निवपूरा इस साइट में और यहां से अस्थवा लगवग तीन किलोमेटर दूर है और इस साइट में बिहार शरीफ लगवग 5-6-7 किलोमेटर दूर है मैं पैदल चला हूँ हमें रूट का अंदाजा नहीं है गाड़ी से कम ज़्यादा लग सकता है लेकिन रोट गोम गोम पैदल चलने में तो साथ किलोमेटर के लपेट में लगा क्योंकि हमको देर घंट लग आने में और इस साइट अस्थवा है बरभी घाता चलिए बने रही है लास्त तक मैं आगे किसी वीडियो में इसका अपडेट दूगा वैसे मैं इसका अपडेट दे रहा हूं कि यहाँ पर प्लेट फॉर्म का काम चल रहा है चर वगड़ा काम रख चर रखा वा है आगे भी काम चल रहा है जैसा कि आप देख रहे है वीडियो में इस तरीक ऐसे और आगे भी वर्क चल रहा है तो मैं कंटिन्यू कुसिस कर रह झालोड़ू झालो!!